हेलो फ्रेंट्स कैसे हैं आप सब हमारे यूट्यूब चैनल में आप लोग का स्वागत है आज हम जो नीम का पौधा हम जो लगाये थे जो कटिंग करके लाये थे उसका आज हम अपडेट दिखाएंगे कि उसमें कली आया है कि नहीं आया है यह जो हम बोंसाई दिखा रहे है है फ्रेंट्स यह उस दिन हमने रिपोर्टिंग जो किया था और इसका प्रूनिंग किया था तो हम दिखाना चाह रहा है कि इसमें फिर से यह देखिएगा छोटे-छोटे बढ़स आ चुके हैं और यह ग्रोथ के उपर ग्रोथ कर रहा है बहुत तेजी से यह देखिएगा बहुत अच्छा ग्रोथ है इसमें यह बंसाई बनने के लिए तैयार हो रहा है और हमने इस सुंदर सा यह पॉट में हमने लगाया है यह हमारा हाथ से बनाया हुआ पॉट है अब हम दिखा रहे हैं फ्रेंट्स कि यह जो हम जो नीम का प्लांट हमने इसमें लगाया था लोग को दिखा रहे हैं इसका अपडेट इसको हम निकार रहे हैं और देख रहे हैं कि यह इसमें बर्डिंग चालू हो थे वाह बहुत ही सुंदर इसमें आप देख रहे हैं फ्रेंट्स कि यह बहुत ही अच्छा इसमें बर्ड्स आना चालू हो गया है और हम थोड़ा सा जट लेट कर दि इसको नीकानने में, पांचे दिन पहले इसको नीकानना था, वट अभी दिक्कत नहीं है, यह बहुंत अच्छा ग्रोज कर लिया है, अब इसको हम हल्के चाँ जगा में ही रखेंगे, अभी गडमी का दीं है, मई का महीना चर रहा है, तो इसको च्छाँ वाले जगह में ही रखेंगे और तकरीबन एक साल तक हम इसी पॉट में रखेंगे और भी बड़ा पॉट दे सकते हैं क्योंकि बोंसाई का पहला इस्टेज यही होता है कि सबसे पहले उसका रूट को डेवलाप्ट होने देंगे उसके बाद ही हम जो बढ़ता जाएगा तो हम इसका कटिंग करते चलेंगे उसके बाद भी हम बोंसाइट ट्रे में इसको डालेंगे तो आज का यही अपडेट था हम यह जो प्लांट हंटिंग करके लाए थे और इसको लगाने का तरीका हमने बताया था और इसके पॉलिठीन लाक हमने मसर अच्छा से मिलता है और हम बताये थे कि जल्दी से बटस आता है तो यह अगर ट्रीक आप ठंड के दिन में यूज अगर करेंगे तो बहुत जल्दी बटस और हम इसमें पानी डालेंगे और लगभग इसमों दो-तीन महने तक इसमें बिल्कुल भी खाद डालने की में तो अभी बिल्कुल भी हार्ड न्यूट्रिशन की जरुवत नहीं है इसको तो बिल्कुल भी इसमें खाद वादा भी हम डालेंगे नहीं दो-तीन महने तक तो दोस्तों आज का वीडियो इतना ही था मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में अगर वीडियो अगर पसंद आया और बिल आइकन को जरु दबाईएगा ताकि आने वाला वीडियो आप लोग को मिलतार है थैंक्यू